Hello everyone and welcome back to the channel. So आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Iterative Inorder Traversal. ये काफ़ी अच्छी एल्गोरिथम है। इन ऑर्डर हमने लास्ट वीडियो में देखा था, मतलब लास्ट टू लास्ट वीडियो में देखा था। आज की वीडियो में हम इसे आइटरेटिवली इंप्लीमेंट करेंगे। तब तो रिकर्जन से कर दिया, बड़े आसानी से तीन लाइनें लिख दी। आइटरेटिव में कैसे करोगे? बड़ा सिंपल है, लेकिन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड भी है, ठीक है। And why we need to code this? सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल क्वेश्चन आएगा कि भैया जब रिकर्सिव है, तीन लाइनें हैं, रट लूँगा मैं? नहीं, देखो तुम्हें पता है तीन लाइन है, इंटरव्यूअर को भी पता है तीन लाइन है, तो वो तुम्हें देगा नहीं ये तीन लाइन है, वो तुम्हें बोलेगा ठीक है बेटा आता है ना, आइटरेटिव करके दिखाओ चलो। तब क्या करोगे? तब याद आएगी कि भैया जो बता रहे थे सुन लेना चाहिए था। सो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। ओके, सो इसका मुझे आइटरेटिव इन ऑर्डर निकालना है। मैं तुम्हें एक रामबाण बताऊं, कभी भी किसी रिकर्जन को आइटरेटिव में कन्वर्ट करना हो तो एग्जैक्ट रेप्लिकेट कर दो, जो रिकर्जन कॉल करता जा रहा है वही मैं कर दूंगा। अब रिकर्जन कॉल क्या कर रहा था? वो कह रहा था लेफ्ट को पूरा नल बना दो, मतलब लेफ्ट में मूव करते रहो करते रहो करते रहो जब तक नल ना मिल जाए। जैसे ही नल मिले रूट को प्रिंट कर देना और एक राइट में मूव कर जाना। अब फिर से लेफ्ट कॉल लगाते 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 नल करो, जैसे ही नल हो जाए रूट को प्रिंट कर देना, फिर से एक राइट कर देना। यही तो कर रहा था तुम्हारी रिकर्जन कॉल। क्या हम ये चीज़ कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। कैसे? देखो, वन वेट करेगा टू के लिए, टू वेट करेगा फोर के लिए, फोर वेट करेगा अपने लेफ्ट वाले के लिए। एक डेटा वेट कर रहा है दूसरे के प्रोसेस होने का एक पर्टिकुलर ऑर्डर में। कैसा ऑर्डर? देखो वन जो है वो वेट कर रहा है टू कंप्लीट हो जाए, ठीक है। टू वेट कर रहा है कि पहले फोर हो जाए। अब फोर जैसे ही उसका लेफ्ट नल हुआ, फोर पहले प्रोसेस हुआ, तो आप एक पैटर्न दिख रहा है, जो लास्ट इन हुआ था वही फर्स्ट आउट हो रहा है, या फिर जो फर्स्ट इन हुआ था, वन फर्स्ट इन आया था ना, वो लास्ट आउट हो रहा है, समझे? तो ये कौन सा डेटा स्ट्रक्चर करता है? ये तुम्हारा स्टैक करता है, ठीक है। ओके, सो हम स्टैक एक बना लेते हैं एंड then आगे से प्रोसेस करेंगे। ये रहा मेरा stack. Okay, this is my stack. Writing थोड़ी सी क्षमा करें। और ये रहा मेरा नोड। ओके, नोड मेरा रूट क्या है अभी? रूट है वन पे, तो मैं कह सकता हूँ वन, मतलब रूट जो भी है उसमें मैंने एक नोड नाम के वेरिएबल में रख दिया है। स्टैक मेरा एम्प्टी है। अब देखो मुझे प्रोसेस कब कब करना है, वेरी इंपॉर्टेंट। मैं यहाँ कंडीशन लिख देता हूँ कि जब तक वाइल, ठीक है, while not of stack dot is empty, ठीक है, जब तक मेरा स्टैक एम्प्टी ना हो या फिर और जो नोड है जो मैंने लिया है वो नल ना हो, ठीक है, जब तक ये सिचुएशन है मैं काम करूँगा। यहाँ पे मुझे क्या करना है, लेफ्ट मूव करते जाओ, देन मुझे क्या करना है, print the root, print the root and then simply move to the right, ठीक है, एंड देन मुझे सेम काम रिपीट करते रहना है। ग्रेट, समझ में आया? तो इसी चीज़ को डिपिक्ट करने का ट्राई करते हैं। सो, वो चीज़ थोड़ी सी स्क्रीन के बाहर जा रही है, I know, but मैं तुम्हें चलो बताते रहूँगा। अब देखो स्टार्ट करते हैं। मैंने कहा लेफ्ट मूव करते रहो, तो क्या तुम्हारा नोड नल है? नहीं, तो नोड को इंसर्ट कर दो स्टैक में और एक लेफ्ट मूव कर जाओ विच इज़ टू, तो ये हो गया टू पे। अब क्या टू तुम्हारा नल हो चुका है? नहीं, तो टू को इंसर्ट कर दो, मूव टूवर्ड्स दी लेफ्ट, ठीक है। तो आप देख रहे हो one is waiting for two, अब टू वेट करेगा इसका फोर का, क्या फोर नल है? नो, फोर को इंसर्ट कर दिया and then let's move on to the left which is null in this case. अब मुझे नल मिल गया, ठीक है, यानी कि ये वाला जो पार्ट था दिस इज कंप्लीटेड, हम जितना लेफ्ट जा सकते थे हम चले गए। नेक्स्ट क्या करना था? Print the root. Okay, let's try to print it. तो ये बना लिया मैंने रिजल्ट। ओके, अब प्रिंट दी रूट। रूट कैसे प्रिंट करोगे? नोड में तो नल है भाई साहब, क्या प्रिंट करना है आपको? फोर, और फोर कहाँ है? स्टैक के टॉप पे, और इसी के तुम्हें राइट में भी जाना है अगर ध्यान हो, है ना। तो मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा यार इसको पॉप करा दो, अपने रिजल्ट में इसका जो इंटीजर वैल्यू है वो प्रिंट कर दो, एंड इसका जो भी राइट है उसे नोड पे सेट कर दो। तो अभी तो ये फिर से नल है क्योंकि फोर का राइट अभी भी क्या है, नल है, तो हम कुछ नहीं कर सकते। ये काम हो गया, ठीक है। तो मूव टू दी राइट भी हो गया। अब वापस फिर से इसी कंडीशन पे हम आ गए। क्या हमारा स्टैक एम्प्टी है? नहीं जी, स्टैक तो एम्प्टी नहीं है, नोड भले नल है बट स्टैक एम्प्टी नहीं, इसलिए मैंने यहाँ पे और कंडीशन लगाई है, ठीक है। चलो ग्रेट। तो अभी हम कहाँ खड़े हैं? हमारा नोड इस वाले पे है, नल पे है। क्या हम और लेफ्ट जा सकते हैं? तो नहीं जा सकते, इसका मतलब प्रिंट दी रूट। अब स्टैक के टॉप पे जो भी है that is your root, I have just told you. So two को निकाला, ठीक है, टू को यहाँ असाइन करा एंड टू को प्रिंट कर दिया, ठीक है। अब क्या करना है, टू के राइट में मूव करना है, move to the right part. So two के राइट पे चल जाते हैं, क्या मिल गया फाइव, सो यहाँ पे आ जाएगा फाइव, ठीक है। लेट मी क्लीन दिस, ठीक है। ओके, सो मैंने क्लीन कर दिया। अभी नोड आपका फाइव पे है, स्टैक में आपका वन पड़ा हुआ है, फोर एंड टू प्रिंट हो चुके हैं। अब सेम काम करना है, जितना भी लेफ्ट जा सकते हो जाओ, ठीक है। तो क्या तुम्हारा नोड नल है? नहीं, तो नोड में जो भी वैल्यू उसे इंसर्ट करो और उससे कहो कि भाई साहब अपने लेफ्ट का वेट करो, तो इसके लेफ्ट पे नल है, ठीक है, तो ये नल का वेट करेगा। ओके, अब अगेन क्या आप और लेफ्ट में जा सकते हो? नहीं, नोड हमारा नल हो गया, इससे ज़्यादा लेफ्ट हम नहीं जा सकते। देन नेक्स्ट काम क्या है, प्रिंट दी रूट। रूट कहाँ होता है? स्टैक के टॉप पे। तो मैं कहूँगा जो भी तुम्हारे स्टैक के टॉप पे है, ठीक है, उसे पॉप करा लो। तो फाइव को मैंने पॉप कराया और यहाँ पे रख दिया वापस से, और वैल्यू अपने रिजल्ट में ऐड कर दी, ठीक है। प्रिंट दी रूट हो गया। नेक्स्ट पार्ट क्या है, मूव टू दी राइट। अब नोड की जो भी वैल्यू है which is five at the moment, तो उसके राइट में जाओ। राइट में फिर से क्या मिल गया, नल मिल गया, बट उससे हमें मतलब नहीं है, हम नल कर गए और हम आगे चले गए, ठीक है, बिकॉज ये चीज़ लूप में चल रही है, राइट। चलो, सो अब क्या मेरा स्टैक एम्प्टी है? नहीं यार, एक एलिमेंट तो है फिर भी, भले तुम्हारा नोड नल हो चुका है बट और लगाया था ना तो और का फ़ायदा मिलेगा यहाँ पे। तो हमने कहा ठीक है कोई बात नहीं, अब लेफ्ट जाने का ट्राई करते हैं।
तो आप अभी यहाँ पे हो, क्या आप इससे और ज़्यादा लेफ्ट जा सकते हो? नहीं। इसका मतलब क्या करो, प्रिंट दी रूट। तो जो भी तुम्हारा रूट है विच इज़ वन, उसको पॉप करो, उसको इसकी जगह पे रख दो, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया, नोड में आ गया वन और वन को आपने प्रिंट कर दिया। Next task, move to the right. तो अब वन का जो भी राइट है विच इज़ थ्री, तो यहाँ पे वन का राइट कर दिया। ओके, अब आप देखो ये एक नया सब ट्री है which you have to process. ये सारे नोड आपने देख लिए, four two five one, four two five one, अभी तक बढ़िया चल रहा है, राइट। आगे चलते हैं, चलो तो आगे चलते हैं। अगेन सेम कंडीशन, क्या मेरा स्टैक एम्प्टी है? हाँ यार स्टैक तो एम्प्टी है। क्या मेरा नोड भी नल है? नहीं, मेरा नोड नल नहीं है। That means we can continue. अब सबसे पहले लेफ्ट में जाना है, तो हमारा नोड है थ्री, ठीक है। तो थ्री जो भी वैल्यू है उसे अपने स्टैक में डाल दो और उसका लेफ्ट जो भी है, हमारे केस में नल है, उसे यहाँ पे अपडेट कर दो, ठीक है। फिर से लेफ्ट जाने का ट्राई करते हैं, तो अब ये नल हो गया, यानी कि हम और लेफ्ट नहीं जा सकते। दैट मीन्स कंप्लीट जितना लेफ्ट जा सकते थे हम चले गए। Okay, now will print the root which is stack का टॉप। सो ग्रेट, थ्री को निकालते हैं, यहाँ पे अपडेट कर देते हैं और इधर प्रिंट कर देते हैं। अगला काम, मूव टू दी राइट। अब थ्री का राइट में कुछ है, हाँ जी सिक्स है, तो अपडेट करके सिक्स पे कर दो, ठीक है। ग्रेट, वापस से चलते हैं। क्या मेरा स्टैक एम्प्टी है? हाँ यार स्टैक तो एम्प्टी हो गया, बट क्या मेरा नोड भी नल है? नहीं, नोड तो नल नहीं है, इसका मतलब वी कैन कंटिन्यू, ठीक है। अब मैं इस नोड पे हूँ, तो मैं क्या करूँगा, again will try to move to the left, जितना लेफ्ट जा सकते हो। सो सिक्स को उठाया, स्टैक में डाला और इसका जो भी लेफ्ट है उससे अपडेट कर दिया। Let me just clean this. चलो ग्रेट, अब क्या मेरा नोड नल है? नहीं, यानी कि मैं अभी भी इसके लेफ्ट में जा सकता हूँ, तो इसको हटाओ, इसको स्टैक के टॉप में डालो और इसके लेफ्ट में मूव कर जाओ which is null at the moment. तो मैं आ गया नल पे। Can I go left on further? नहीं, मैं और लेफ्ट नहीं जा सकता। That means print the root. So root क्या है? सेवन, ठीक है। तो सेवन को पॉप करा, यहाँ पे अपडेट कर दिया एंड यहाँ पे प्रिंट कर दिया। नेक्स्ट क्या करना है? मूव टू दी राइट. क्या सेवन का कोई राइट है? मुझे नहीं फ़र्क पड़ता, मैं तो मूव कर जाऊँगा, तो ये है null. Okay, so will move on to the null. इतना काम हो गया, लेट्स चेक अगेन. तो अगेन चलते हैं, क्या मेरा स्टैक एम्प्टी है? नहीं, मेरा स्टैक एम्प्टी नहीं है, अभी भी सिक्स बचा हुआ है, ठीक है। तो वी कैन से ठीक है, आगे आते हैं, अंदर आते हैं। Let's process the left part. तो आपका नोड अभी नल पे, यानी कि आप और लेफ्ट में नहीं जा सकते, आपका नोड यहाँ पे खड़ा है, राइट, आप और लेफ्ट में नहीं जा सकते इसके। तो हम कहेंगे यार कोई बात नहीं, जो भी स्टैक के टॉप पे ये है ना प्रिंट दी रूट, उसे प्रिंट करा दो आप। तो मैंने किया सिक्स को प्रिंट और इसको अपडेट कर दिया सिक्स पे, and then let's move on to the right. Okay, तो इसके राइट में आते हैं, तो सिक्स का राइट क्या है? नल है, तो ये अपडेट होके नल हो गया। ओके, सो वापस चलते हैं हमारी कंडीशन पे। क्या मेरा स्टैक एम्प्टी है? हाँ यार स्टैक भी एम्प्टी हो गया। आ, क्या नोड भी नल हो चुका है? हाँ जी यार नोड भी नल हो गया है। इसका मतलब we need to end the process. तो जो भी आपका रिजल्ट है you can return it. So this is what in order traversal. यहाँ पे हमने क्या किया, सिंपल रिकर्जन को रेप्लिकेट कर दिया। Process all the left, print the root, move to the right and then repeat.
चलो इसे फटाफट से कोड कर लेते हैं। ओके, सो हम लीट कोड पे आ चुके हैं, इस वाली प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। इनको लिस्ट चाहिए तो we'll create a list, let's call it result is equal to new array list. ठीक है, ज़बरदस्त। अब नेक्स्ट मुझे क्या करना है, मुझे एक स्टैक चाहिए तो मैं कहूँगा स्टैक ऑफ ट्री नोड, अरे यार ट्री नोड, ठीक है, यहाँ पे देखो ट्री नोड। ओके, इधर लिखो stack is equal to new stack. बढ़िया, ये हमने स्टैक क्रिएट कर लिया। अब let's create a node, tree node, इसका नाम दो नोड इज इक्वल टू जो भी तुम्हारे रूट में आया। ओके, नाउ वाइल तुम्हारा जो नोड है that is not equal to null और स्टैक, मतलब नॉट लगा देता हूँ पहले, not stack dot is empty. Okay, जब तक तुम्हारा स्टैक एम्प्टी नहीं है या फिर तुम्हारा नोड नल नहीं है तब तक तुम्हें काम करना है। क्या काम करना है, सबसे पहले लिखता हूँ move to the left. Okay, move to the left. तो इसमें मैं वाइल लूप यूज़ करूँगा और मैं कहूँगा कि जब तक नोड क्या ना हो जाए, नल ना बन जाए, ठीक है, तब तक आपको क्या करना है, स्टैक में नोड को इंसर्ट करो, स्टैक डॉट पुश, ये रहा तुम्हारा नोड, ठीक है, एंड देन लेफ्ट मूव कर जाओ, node is equal to node dot left. ठीक है, तो अब ये प्रोसेस कंटिन्यू होता रहेगा जब तक तुम्हें लेफ्ट में नल ना मिल जाए। अब यहाँ पे जैसे हम आए, इसका मतलब we have processed all the left part. अब मुझे रूट को प्रोसेस करना है, तो मैं क्या कहूँगा, प्रिंट दी दी रूट। ठीक है, तो नोड को अपडेट कर दो, node is equal to stack dot pop, जो भी तुम्हारे स्टैक के टॉप पे था तुमने उसे निकाल दिया एंड अपनी रिजल्ट में ऐड कर लिया, result dot add node dot value. ठीक है, ये काम करते ही what you need to do, right में मूव करना है। ठीक है, node is equal to node dot right, समझे? So this is what move to the right, move to the right sub tree. Okay, and finally इस वाइल लूप के बाद we can say return result. ठीक है, so I hope this is completed now. हमने, मैं एक बार फिर से चेक कर लेता हूँ। मैं नोड को रूट बना दिया, स्टैक इनिशियली एम्प्टी था, मैंने कहा जब तक रूट न, नोड नल ना हो जाए या फिर तुम्हारा स्टैक एम्प्टी ना हो जाए तब तक काम करते रहो। क्या काम है, move to the left, stack में डालते जाओ, लेफ्ट मूव करते जाओ। ठीक है, एक बारी सारे लेफ्ट वाले प्रोसेस हो गए, देन हम कहेंगे स्टैक के टॉप पे रूट है, उसे निकाल के लाओ, उसे प्रिंट कर दो और रूट से कहो अब अपने राइट को प्रोसेस कर दे, एंड देन जस्ट रिपीट। ठीक है, चलो I think it's completed. Let me try to run this. Okay, चलो बढ़िया, इसे रन कराने का ट्राई करते हैं, होपफुली दिस शुड वर्क। अरे वाह, चल गया। <laughs> ये नाउ सबमिट करने से पहले uh, इसे थोड़ा खोलना पड़ेगा। ओके, अब यहाँ पे करते हैं सबमिट और फटाफट से राइट मूव कर जाते हैं, सबमिटेड। बड़ा इरिटेटिंग है यार, लीट को please please if you are watching सही कर दो यार इसे। तो यार ये था आज की वीडियो में, आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। What will be the time complexity and space complexity, बिल्कुल वही जो लास्ट वीडियो में थी, big O of N time, big O of N space. हम यहाँ कुछ एक्स्ट्रा कर रहे हैं नहीं, स्टैक में इंसर्ट कर रहे हो, स्टैक से निकाल लो, दिस इज कांस्टेंट ऑपरेशन। क्या आप एक नोड को दस पंद्रह बार ट्रेवर्स कर रहे हैं? नहीं, इसलिए एन स्क्वायर वगैरह कुछ नहीं होगा। एक आपके मन में आएगा भैया this is nested loop, no, again मैंने तुम्हें कॉन्सेप्ट पढ़ाया था, किस चीज़ का कॉन्सेप्ट, डिपेंडेंट लूप। ये देखो node is not equal to null, node is not equal to null, same ही चीज़ कर रहे हैं दोनों, ठीक है। बस ये क्या कर रहा है, अपने अंदर से बार बार करे जा रहा है, ठीक है। If you want you can do it even like this also, यहाँ पे आप इफ़ लगा दो, ठीक है, से इफ़, ठीक है, एंड देन आप यहाँ पे एल्स लगा दो। Okay, so still this should work in the same way, इसीलिए ये मैं बता रहा हूँ कि ये ओ ऑफ एन कोड ही है, ठीक है। लेट्स ट्राई टू चेक, ठीक है, विल दिस वर्क? क्या लगता है? It should work. I will submit it directly, okay, and वापस इधर आते हैं, एक्सेप्टेड, ठीक है। क्यों वर्क कर रहा है? क्योंकि अगेन नेस्टेड लूप का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। हम क्या कर रहे हैं, जब तक नोड नल नहीं हो रहा तब तक लेफ्ट मूव करते जाओ। अभी तुम इसी आउटर लूप में करो या फिर मेरी तरह इनर में कर लो। मैंने वैसे क्यों लिखा था, because as a beginner it is easy to understand this way, ठीक है। मैंने ऐसे ही पढ़ा था तो मैं तुम्हें भी ऐसे ही पढ़ा रहा हूँ, ओके। तो अगर आपको ऐसी वीडियोस पसंद आती हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि ऐसी कई सारी वीडियोस आने वाली हैं और आपका सब्सक्रिप्शन मुझे एटलीस्ट मोटिवेट करता है कि मैं और वीडियोस लाऊं। तो बस यार यही था आज की वीडियो में, मैं मिलता हूं तुमसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.